सपा नेता हाजी रजा के बिगड़े बोल, PM Modi को लेकर गंदी टिप्पणी, Social Media पर Video Viral, सपा नेता को खोज रही UP Police. नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। वो कहते हैं ना, इंसान जोश जोश में अपना होश खो देता है और ऐसा ही कुछ करके दिखाता है या कह देता है जिसकी वजह से मुसीबत में फंस जाता है। ऐसा ही कुछ विपक्षी नेताओं के साथ भी होता है, जहां आजकल अखिलेश यादव के नेता का वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में नेताजी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर अभद्र और आपत्तिजनक टिप्पणी करते हुए सुनाई पड़ रही हैं, जिसके बाद योगी की पुलिस नेताजी को हर जगह खोज रही है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, चलिए आपको बताते हैं। उत्तर प्रदेश के Fatehpur में सपा नेता हाजी रजा के विवादित बयान के बाद राजनीतिक गलियारों में एक बार फिर घमासान मच गया है। जानकारी के मुताबिक Samajwadi Party के नेता और कुख्यात हिस्ट्री शीटर भूमाफिया हाजी रजा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी की है। इसका वीडियो Social Media पर वायरल हो रहा है। वीडियो सामने आने के बाद भाजपा नेताओं में आक्रोश है। भाजपा की ओर से तहरीर मिलने के बाद पुलिस ने रजा के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है, जहां सुल्तानपुर घोष के मंडल संयोजक आलोक सिंह की तहरीर पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये वायरल वीडियो जिले के सुल्तानपुर घोष थाना क्षेत्र का बताया जा रहा है। यहां पर लोकसभा चुनाव जीतने के बाद Samajwadi Party के सांसद नरेश उत्तम पटेल का स्वागत कार्यक्रम रखा गया था। उसमें नगरपालिका के पूर्व अध्यक्ष के प्रतिनिधि एवं सपा के नेता हाजी रजा भी मौजूद थे। इस दौरान उन्होंने मंच से बोलते हुए ये आपत्तिजनक बयान दिया। हाजी रजा ने कहा कि हम आपको इस मंच के माध्यम से बताना चाहते हैं और सांसद जी की तरफ से भी आश्वस्त करना चाहते हैं कि अब ये Fatehpur जनपद में नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं चलने वाले। जिस समय हमारा सांसद लोकसभा में शेर की तरह दहाड़ेगा ना, मोदी छुल-छुल करके बोलने वाला चाहिए, अपनी बात रखने वाला चाहिए। 24 सेकंड का ये वायरल वीडियो 4 से 5 दिन पुराना बताया जा रहा है, जिसने जिले की राजनीति में एक बार फिर भूचाल मचा दिया है। हाजी रजा का ये बयान Social Media पर वायरल हो गया। इसके बाद पुलिस ने इस वीडियो पर संज्ञान लिया। जनपद के साथ साथ प्रदेश स्तर के भाजपा नेता हाजी रजा के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं।
वहीं पुलिस ने जांच के आदेश दे दिए हैं। वहीं Fatehpur पुलिस ने अपने Social Media एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि प्रकरण में थाना अध्यक्ष सुल्तानपुर घोष को जांच कर आवश्यक कार्रवाई हेतु निर्देशित किया गया है। वहीं थाना प्रभारी राजेंद्र त्रिपाठी ने बताया कि युवा मोर्चा भाजपा मंडल संयोजक आलोक सिंह ने तहरीर दी, उसमें सपा नेता हाजी रजा द्वारा प्रधानमंत्री के खिलाफ अमर्यादित बयान देने की बात कही गई है। बयान वाले वीडियो के आधार पर एक सौ तिरपन ए, पाँच सौ पाँच बटा दो, दो सौ चौरानबे, एक सौ अट्ठासी के तहत मुकदमा दर्ज किया है। सपा नेता को गिरफ्तार कर जेल भेजने की कार्रवाई जल्द होगी। उधर एफआईआर दर्ज होते ही ASP Vijay Shankar Mishra, CO city Veer Singh, circle का फोर्स एक कंपनी पीएसी के साथ हाजी रजा के आवास पनी और चौदाराना मोहल्ले में दबिश दी गई। एएसपी ने बताया कि हाजी रजा की तलाश में ताबड़तोड़ दबिश दी जा रही है, उसे जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वहीं आपको बता दें कि हाजी रजा सपा नेता के साथ साथ भू माफिया और एक history-sheeter भी है। उस पर जमीनों पर अवैध कब्जे के दर्जनों मुकदमे दर्ज हैं। सदर कोतवाली से रजा पर गैंगस्टर हत्या की कोशिश के साथ साथ विभिन्न धाराओं के 23 मुकदमे दर्ज हैं। करीब 17 मुकदमे में उसे क्लीन चिट मिल चुकी है। लगभग 6 महीने पहले नगर पालिका चुनाव के दौरान उसे जिला बदर किया गया था। वो फरवरी 2024 में वापस आया। नगर पालिका चुनाव के जिला बदर होने के बाद हाजी रजा फरवरी महीने में जिले में वापस हुआ था। करीब 5 महीने बाद प्रधानमंत्री पर अभद्र टिप्पणी का रजा पर फिर मुकदमा दर्ज हुआ है। मुकदमे के बाद पुलिस प्रशासन हरकत में आई। पुलिस को तेजी से रजा की तलाश है और तलाश चालू कर दी है। माना जा रहा है कि 2021 में अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के BJP नेता फैजान को पीटने के बाद रजा ने कोर्ट में सरेंडर किया था। इस मामले में भी कोर्ट में वो सरेंडर कर सकता है। वहीं ये कोई पहला मामला नहीं है जब PM Modi पर किसी विपक्षी नेता ने अभद्र टिप्पणी की हो। इससे पहले भी कई सारे ऐसे ही मामले सामने आए हैं जहां देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी कांग्रेस के अध्यक्ष रहते हुए राहुल गांधी तक गलत टिप्पणी करने के चलते नप चुके हैं। उनकी संसद की सदस्यता तक रद्द हो गई थी। दरअसल राहुल गांधी ने कर्नाटक के कोलार में 13 अप्रैल 2019 को चुनावी रैली में कहा था कि नीरव मोदी, ललित मोदी, नरेंद्र मोदी का सरनेम कॉमन क्यों है, सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है। राहुल के इस बयान को लेकर BJP विधायक और पूर्व मंत्री पूर्णेश मोदी ने उनके खिलाफ आपराधिक मानहानि का केस दर्ज किया था। अपनी शिकायत में BJP विधायक ने आरोप लगाया था कि राहुल ने 2019 में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए पूरे मोदी समुदाय को कथित रूप से ये कहकर बदनाम किया कि सभी चोरों का नेम मोदी क्यों होता है, जिसके चलते राहुल गांधी के खिलाफ मानहानि के मामले में 4 साल बाद 23 मार्च को सूरत की निचली अदालत ने दोषी करार देते हुए दो साल की सजा सुनाई। वहीं राहुल गांधी को कोर्ट से दोषी ठहराने के बाद लोकसभा सचिवालय की ओर से उनकी संसद सदस्यता रद्द कर दी गई। राहुल केरल के वायनाड से तब सांसद थे। दरअसल जनप्रतिनिधि कानून में प्रावधान है कि अगर किसी सांसद और विधायक को किसी मामले में दो साल या उससे ज्यादा की सजा होती है तो उनकी सदस्यता रद्द हो जाती है। इतना ही नहीं, सजा की अवधि पूरी करने के बाद छह साल तक चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य भी हो जाते हैं। इसके बाद राहुल गांधी ने निचली अदालत के फैसले के खिलाफ सूरत सेशन कोर्ट का रुख किया था। सेशन कोर्ट ने राहुल की याचिका खारिज करते हुए कहा कि सांसद और देश की दूसरी सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी के पूर्व प्रमुख होने के नाते राहुल गांधी को अधिक सावधान रहना चाहिए था। फिर राहुल गांधी ने निचली अदालत के फैसले पर रोक लगाने की मांग को लेकर हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। सात मई को गुजरात हाईकोर्ट ने मानहानि मामले में सजा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। साथ ही कोर्ट ने राहुल गांधी की ओर से सजा पर रोक लगाने की मांग को लेकर दाखिल याचिका को भी खारिज कर दिया। हाईकोर्ट ने निचली अदालत के फैसले को सही माना था। फिर 15 जुलाई को राहुल गांधी मोदी सरनेम मामले में मिली सजा के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे और 4 अगस्त 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने राहुल गांधी को बड़ी राहत देते हुए उनकी सजा और दोष सिद्ध पर रोक लगा दी। वहीं राहुल गांधी पर एक और मामला गृह मंत्री अमित शाह पर अभद्र टिप्पणी करने को लेकर भी चल रहा है, जहां मुकदमा भाजपा कार्यकर्ता नवीन झा ने साल 2018 को किया है। याचिका में कहा गया कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी ने दिल्ली में आयोजित अधिवेशन में भाजपा के तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। नवीन झा के मुताबिक इस दौरान राहुल गांधी ने कहा था कि भाजपा में एक ऐसा व्यक्ति अध्यक्ष बन सकता है, लेकिन कांग्रेस में ऐसा नहीं हो सकता। इस बयान से उन्हें ठेस पहुंची है, पार्टी की छवि खराब हुई है। इस वजह को लेकर याचिका दाखिल की गई। याचिका दाखिल होने के बाद कोर्ट ने राहुल गांधी को समन जारी किया था। राहुल गांधी ने पहले समन को कोर्ट में चुनौती दी थी, लेकिन उनकी याचिका झारखंड हाई कोर्ट ने खारिज कर दी थी। वहीं आए दिन कई नेता एक दूसरे पर अभद्र टिप्पणी करते रहते हैं, जिसको देखते हुए आम आदमी जनता भी ऐसी हरकतें करती है। जहां बीते दिन Social Media पर एक Video Viral हुआ। वायरल वीडियो को पूर्व मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ल ने फेसबुक आईडी से पोस्ट किया है। वीडियो में एक युवक अतीक अहमद और मुख्तार अंसारी को खुद का बिरादर बताते हुए CM Yogi और PM Modi के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करता दिखाई दिया। साथ ही वीडियो में युवक Yogi Adityanath की हत्या की भी धमकी दे रहा था। वायरल वीडियो के बाद भाजपा कार्यकर्ता में आक्रोश रहा। उन्होंने आरोपी युवक पर सख्त कार्रवाई की बात कही। वहीं पूर्व मंत्री ने उक्त वीडियो के बारे में उच्चाधिकारियों को अवगत कराते हुए कार्रवाई की मांग की। पूर्व मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ल ने कहा कि CM Yogi और पीएम का अपमान बर्दाश्त नहीं किया जा सकता और फिर तीव्र कार्रवाई करते हुए सदर कोतवाली पुलिस ने आरोपी युवक को गिरफ्तार भी कर लिया था। वहीं एक बार फिर से एक सपा नेता ने देश के पीएम नरेंद्र मोदी के लिए गंदे शब्दों का इस्तेमाल किया है, जिस पर आगे क्या कार्रवाई होती है ये देखना बाकी है। इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर कर जरूर बताएं। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही।
फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।